नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तीन तीस formula फोर scenario के बारे में। यानी दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको मेरी एक ऐसी स्ट्रेटजी के बारे में बताने वाला हूं जिससे कि आज मैं करोड़पति बना। तो यहां पर मैं आपको पैटर्न पर इस फॉर्मूले को बिल्कुल फ्री में लगाकर आपको दिखाने वाला हूं। तो आप भी यहां पर लाइव मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यान से देखना। इस वीडियो को देखकर आपकी लाइफ चेंज हो सकती है। ओके, यदि आपने काफ़ी ज़्यादा मार्केट में लॉस किया है तो आप इस फॉर्मूले की मदद से अपने लॉस को रिकवर कर सकते हैं और एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर्स बन सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर इस वाले पैटर्न पर हम यहाँ पर आपको इस फॉर्मूले को लगाकर बताते हैं बिल्कुल फ्री में। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का ये पैटर्न ओपन किया हुआ है और यहाँ पर जो मैंने टाइम फ्रेम यूज़ किया है ये है दस मिनट का टाइम फ्रेम, क्योंकि यहाँ पर दस मिनट के टाइम फ्रेम पर इस फॉर्मूले की जो एक्यूरेसी है ये 95% है। ओके, तो यदि आप अदर टाइम फ्रेम पर इसका इस फॉर्मूले को लगाते हैं तो यहाँ पर इसकी एक्यूरेसी थोड़ी कम हो जाती है, बट 85 मिनिमम 85% की एक्यूरेसी फिर भी आपको ये फार्मूला देगा। लेकिन सबसे बेस्ट टाइम फ्रेम रहेगा ये आपके लिए 10 मिनट का टाइम फ्रेम रहेगा। ओके, तो चलिए अब बिना देरी किए हुए मैं आपको इस वाले फॉर्मूले के बारे में बताता हूँ जिसका नाम है तीन तीस formula फोर scenario. तो सबसे पहले आपको करना क्या है, प्रीवियस डे के पैटर्न, यानी कि यदि आप नेक्स्ट डे के मार्केट का पता लगाना चाहते हैं, उसका गैप अप गैप डाउन या फिर उसके डायरेक्शन का पता लगाना चाहते हैं, तो आपको उससे पहले के प्रीवियस डे के पैटर्न का आपको हाई एंड लो यहाँ पर ट्रेंड लाइन से मार्क कर लेना है। यानी सपोर्ट को सपोर्ट से और रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस से ट्रेंड लाइन से ड्रॉ कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये हमारे सामने एक पैटर्न है और इसका जो क्लोजिंग है यहाँ पर लास्ट कैंडल, ये आप जो रेड कैंडल देख रहे हैं ये इसका क्लोजिंग पॉइंट है। तो यहाँ पर हम करने क्या वाले हैं, इसको हम यहाँ पर ट्रेंड लाइन से ड्रॉ करते हैं। आपस में पहले हम यहाँ पर इनको कनेक्ट करवाते हैं। इसके बाद में हम सपोर्ट को सपोर्ट से यहाँ पर ट्रेंड लाइन से यहाँ पे कुछ इस टाइप से यहाँ पर हम कनेक्ट करवाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो scenario बना हुआ है यहाँ पर दोनों ही ट्रेंड लाइन का यहाँ पे क्रॉस हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर होने क्या वाला है, ध्यान ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे मार्केट में देखिए ये रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन है और रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट ओपनिंग हुई है। यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन के पास में यहाँ पे मार्केट की ओपनिंग हुई है। इसको मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन से मार्क कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए जैसे ओपनिंग होती है तो डायरेक्टली मार्केट में एक स्ट्रांगली सेलिंग प्रेशर आता है और ये रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन के नीचे यहाँ पर एक कैंडल क्लोज होती है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले प्रीवियस डे के पैटर्न का आपको फॉर्मेट तैयार कर लेना है।
तो यहाँ पर देख सकते हैं हम प्रीवियस डे के पैटर्न को यहाँ पे कुछ इस टाइप से यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, यानी इसका फॉर्मेट हम तैयार कर लेंगे। और डायरेक्टली देखिए यहाँ पे पहले ये मार्केट का क्लोजिंग है और इस क्लोजिंग के बाद में मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग होती है, उसके बाद में डायरेक्टली मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर आता है, ठीक है। अभी तक हम यहाँ पर यहाँ तक ही ड्रॉ करेंगे। अब देखिए जो फॉर्मेट बना हुआ है इस डब्लू फॉर्मेट का, ये जो डब्लू फॉर्मेट है यहाँ से स्टार्ट है एक डब्लू फॉर्मेट, और ये देखिए ये सपोर्ट और ये सपोर्ट, यानी ये सपोर्ट इस सपोर्ट के काफ़ी ऊपर बना है और ये रेजिस्टेंस भी यहाँ पर देख सकते हैं एक दूसरे के ऊपर है। तो ये जो डब्लू फॉर्मेट आप देख रहे हैं ये बुलिश का हमें संकेत दिया है, जहाँ पर जहाँ पे मार्केट में गैप अप ओपनिंग हुई है। लेकिन जैसे बेरिश कैंडल बनी है तो यहाँ पर जो नेक्स्ट डब्लू फॉर्मेट बना हुआ है इसको भी मैं आगे तक ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए तो ये डब्लू फॉर्मेट जो बना हुआ है इसका आप लो देख सकते हैं और इसका आप लो देख सकते हैं। जो प्रीवियस लो है, जो लेटेस्ट लो है प्रीवियस लो से नीचे बना है एंड साथ में देख सकते हैं जो रेजिस्टेंस भी है प्रीवियस रेजिस्टेंस लेटेस्ट रेजिस्टेंस से नीचे बना है, यानी कि यहाँ पर ये बेरिश का संकेत है, यानी कि रेजिस्टेंस नीचे की तरफ ड्रॉप हो रहा है एंड सपोर्ट भी नीचे की तरफ। तो यहाँ पर देखेंगे आगे हम यहाँ पर मार्केट में, तो हमारा ये जो मार्केट का फर्स्ट कैंडल यानी प्रीवियस डे का जो हाई था, ये एक देख सकते हैं यहाँ, यहाँ पर सपोर्ट की तरह काम कर सकता है और सपोर्ट की तरह काम भी किया है यहाँ पे। तो यहाँ पर स्पिनिंग का जो रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न देख रहे हैं आप, यहाँ पर इसी सपोर्ट ट्रेड लाइन पर मार्केट ने सपोर्ट लिया और रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया। लेकिन जो सपोर्ट है ये फैंक सपोर्ट यहाँ पर हमें देखने को मिला और वापस से नेक्स्ट कैंडल इस वाले सपोर्ट के नीचे ट्रेड करने लगती है। ओके, इसके बाद में देखिए, इसके बाद में हमें ये वाला सपोर्ट देखने को मिलता है। अब यहाँ पर हम करने क्या वाले हैं, यहाँ पर हम ड्रॉ करते, यहाँ पर देखिए इस वाले सपोर्ट को मैंने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इनका मैंने फॉर्मेट तैयार कर लिया है। इस पूरे पैटर्न पर मैं ये फॉर्मेट तैयार करके आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से आप trade ले सकते हैं, स्ट्रांगली सेटअप को उसे कैसे तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रीवियस डे का पैटर्न है एंड यहाँ पर जो एक एग्जांपल के लिए हम मान लेते हैं कि ये आज का पैटर्न है और आज का पैटर्न पर ये कैंडल यहाँ पर ट्रेड कर रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए प्रीवियस पैटर्न पर जो हमने सपोर्ट को सपोर्ट से रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस से कनेक्ट करवा के जो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ है उसमें यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस ट्रायंगल में चल रहा है और ट्रायंगल के टॉप में यहाँ पर जो रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन है उस पर मार्केट ट्रेड कर रहा है और ट्रेड कर रहा है वो काफ़ी वीकनेस, यानी जो आप इसमें बाइंग प्रेशर देख रहे हैं तो वो काफ़ी वीक हमें नजर आ रहा है एंड गैप अप ओपनिंग होने के बाद में। तो इसका मतलब यह है कि मार्केट अपने इस वाले सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर भी ट्रेड करेगा। तो हमें बार बार यहाँ पर ये रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन पर रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिल रहे हैं, आप जैसा देख पा रहे हैं। जैसे ही यहाँ पर मार्केट सपोर्ट लेता है तो यहाँ पर आपको इस रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन पर यहाँ पर वापस से ग्रीन रेड कैंडल देखने को मिल जाते हैं। इसका मतलब यह है कि मार्केट यहाँ पर रुक नहीं पा रहा है, इसका मतलब यह है कि मार्केट अपने सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर ट्रेड करने के लिए आएगा और यहाँ पर देख सकते हैं जैसा आया भी है। और इस चीज़ का पता आप यहाँ पर जो मैंने फॉर्मेट ड्रॉ किया है इससे भी पता लगा सकते हैं। जो आपको ये डब्लू फॉर्मेट देख, देखने को मिल रहे हैं ये काफ़ी वीक देखने को मिल रहे हैं, यानी कि सपोर्ट प्रीवियस सपोर्ट से जैसे ही लेटेस्ट सपोर्ट ऊपर बनता है, यहाँ पर देखेंगे तो रेजिस्टेंस नीचे बन जाता है, कभी रेजिस्टेंस ऊपर बनता है तो सपोर्ट नीचे बन जाता है। इसका मतलब यह है कि मार्केट यहाँ पर रुक नहीं पा रहा है, यानी कि बायर्स प्राइस को यहाँ पर ऊपर नहीं ले जा पा रहे हैं, बार बार सेलर्स बायर्स को बीट कर रहे हैं। और इस कंडीशन में देख सकते हैं मार्केट आखिरकार अपना जो लो था इसका, इस लो के नीचे मार्केट ट्रेड कर लेता है। इस लो को भी यहाँ पर मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस लो के नीचे मार्केट ट्रेड करता है और एक नया लो बनाता है। तो ये कुछ इस प्रकार से देखिए प्रीवियस डे का जो आप हाई एंड लो को कनेक्ट करके ट्रेंड लाइन से ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस प्रकार से एनालिसिस कर सकते हैं मार्केट का। यदि कभी भी support trend line resistance trend line पर मार्केट में gap up gap down opening होती है और आपको यहाँ पर रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन पर गैप अप ओपनिंग देखने को मिले और एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिले, इसका मतलब यह है कि मार्केट अपने रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन पर नहीं रुकने वाला है, अपने सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर ट्रेड करने वाला है। यदि सपोर्ट ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो और काफ़ी वीक आपको इसमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिले, उस कंडीशन में मार्केट अपने रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन पर ट्रेड करने वाला है। ओके, यानी कि सक्सेसफुली मार्केट में यदि मान लीजिए सपोर्ट ट्रेंड लाइन के ऊपर जाके कोई कैंडल क्लो रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन के ऊपर कोई कैंडल क्लोज कर देती है, उस कंडीशन में कंफर्मेशन लेना है। यदि कंफर्मेशन स्ट्रांगली मिलता है तो आप बाय के लिए ऑर्डर कर सकते हैं, नहीं तो आपको सेल के लिए ऑर्डर करना है। उसी प्रकार से यदि यहाँ से मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो एंड यहाँ पर सक्सेसफुली कैंडल सपोर्ट रेजिस्टेंस के नीचे यहाँ पर क्लोजिंग दे एंड उसका कंफर्मेशन भी मिल जाए तो आपको सेल के लिए ऑर्डर करना है, या फिर आपको यदि वहाँ पे कोई रिवर्सल पैटर्न बनता है तो आप वहाँ पर अपना यहाँ पे कॉल के लिए आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। ठीक है, तो इस 3.30 का formula फोर scenario पर डिटेल से कंप्लीट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। ओके, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.